नमस्कार, आप सुन रहे हैं Radio Hindusthan, मैं हूँ आपके साथ पारिजात। रेडियो साइंस यानी कि Radio Hindusthan पर साइंस की बात। जी हाँ, रेडियो साइंस में आज हम आपको बताएँगे क्या है विज्ञान pranayam का। जी हाँ, pranayam को माना जाता है कि हिंदुस्तानी योग पद्धति है, हिंदुस्तान का धर्म कर्म है। जो पूजा पाठ के समय pranayam किया जाता था उसी को बढ़ा करके रामदेव बाबा दुनिया को बता रहे, कह रहे ठीक कर देते, हो सकता है ठीक भी हो जाते हो, क्योंकि कई लोगों का वो वहाँ पे लाते भी है, वो बताते भी कि हम ठीक हुए हैं। लेकिन लोगों का अंदर से क्यों विश्वास पूरी तरह से नहीं है योग पर। हालाँकि दुनिया योग को मान रही है और आज दुनिया में रामदेव बाबा ने योग को फैलाया है। कई बड़े-बड़े देशों में, अमेरिका, यूरोप वगैरह में योग की बाकायदा क्लासेस होती है। इवन के कई स्कूलों में योग अनिवार्य भी कर दिया गया है। हिंदुस्तान के बाद दूसरी, हिंदुस्तान ने कभी अपनी चीज़ों को वैल्यू नहीं दी है, इसलिए हिंदुस्तान के स्कूलों में अभी योग को लागू होने में बरसों लग जाएँगे। खैर, मैं ये बता रहा हूँ कि साइंस है ये, भारत का जो अध्यात्म है उसके पीछे भी बहुत गहरा साइंस है। चाहे आप मंत्र विज्ञान की बात कीजिए, एक पोस्ट अगली में डालूँगा मंत्र विज्ञान पर साइंस है, वो शब्द साउंड है, शब्द विज्ञान है, साउंड साइंस है। चलिए उसकी बात नहीं करता, अभी मैं बात करता हूँ pranayam की। जी हाँ, ये pranayam वायु का विज्ञान है, एयर साइंस, oxygen का साइंस। pranayam मतलब प्राणों का आयाम, प्राणों का आधार क्या है, वो है oxygen, जिसको प्राण वायु कहा जाता है। जब सुबह चार बजे हिंदुस्तानी समय से, हिंदू समय से, सनातन संस्कृति के अनुसार चार बजे दिन होता है, हिंदुओं का शुरुआत होती है, उसको अमृत वेला कहते हैं, देव वेला कहते हैं, प्रभात वेला भी कहते हैं, और सबसे बड़ी बात देव वेला, क्योंकि उस समय देवता आकाश में भ्रमण करने के लिए निकलते हैं, तो कहा जाता है कि दौलत बढ़ती है पूरी दुनिया में, पूरी दुनिया को भगवान देवता जो भ्रमण पर निकलते हैं दान देते हैं। वो दान क्या होता है? शुद्ध जीवन का अमृत हवा में घोल करके, उसको प्राणवायु कहते हैं। oxygen की सबसे सुंदर और best potential, quantity, best, quality of oxygen होती है सुबह, एकदम शुद्ध और बहुत ही ज़्यादा प्रभावशाली। देववेला में सुबह चार बजे से शुरू होता है। उस समय हवा की गंध में आप oxygen को सूंघ सकते हैं जो जीवनदायी होता है। अगर आप जरा सा खिड़की खोलकर बाहर से निकालें तो उस हवा से आपके अंदर जागृति आ जाएगी, आपको पता चल जाएगा कि देववेला हो गई है, अमृत वायु बह रही है। इस अमृत वायु का विज्ञान है pranayam. जी, आपका पूरा शरीर सेल्स से बना है, टिश्यूज बारीक बारीक जो कि डेड होते रहते हैं लगातार और नए टिश्यूज आते रहते हैं, आपका शरीर लगातार मरता और जिंदा होता रहता है। कैंसर क्या होता है? जब डेड टिश्यूज मरते जाते हैं और नए नहीं बनते हैं। जी, तो क्यों ऐसा होता है? क्योंकि वो उनको उस समय वहाँ पर ऑक्सीजन नहीं मिलती है। आपके डेड, आपके टिश्यूज़ को ऑक्सीजन चाहिए, उनका भोजन क्या होता है? ऑक्सीजन। ऑक्सीजन है ना हवा, वो हवा के दम पे जीवित रहते हैं आपके बारीक बारीक सेल्स। उन हवा को जितनी सांस आप देते हैं पर्याप्त नहीं होती है। इसीलिए कहा जाता है हम जो सांस लेते हैं आधी लेते हैं, कई बार आधी से भी ज़्यादा, क्योंकि हम सस्ते में निपटना चाहते हैं। टाइम हमारे पास होता नहीं अपने लिए, दुनिया के लिए होता है, अपने लिए नहीं होता, अपने जीने के लिए तो बिल्कुल नहीं होता। तो सांस लेने में भी कंजूसी करते हैं। हमें लंबी लंबी बड़ी बड़ी साँसें लेना चाहिए जो कि हमारे लिए ज़रूरी है। यही तो pranayam है। pranayam मतलब कि कुछ देर बैठ करके अच्छी तरह से लंबी लंबी खूब सारी साँसें ले लो ताकि दिन भर के लिए आपकी बॉडी को पर्याप्त रूप से ऑक्सीजन मिल जाए। यह है pranayam, यह है science ऑक्सीजन का। आपके हर टिश्यू को जितना चाहिए उतना दे दो, इम्यूनिटी बढ़ जाएगी, बीमारियाँ ठीक हो जाएगी, फोड़े फुंसी हो रहे ठीक हो जाएंगे। जितनी बीमारियाँ आपको, क्योंकि उस जगह के सेल्स रिजुविनेटेड, पुनर्जीवन आ जाएगा उनके अंदर, यौवन आ जाएगा, जवान हो जाएंगे, हरे भरे हो जाएंगे। क्यों? क्योंकि आपने उनको ऑक्सीजन दे दी, उनका भोजन दे दिया है। आप भूखे मर रहे थे, वो आपकी सांस जो आप लेते हो ना, उससे उनका पेट नहीं भर रहा था। इसलिए अलग अनुलोम विलोम या कपालभाति या दूसरे हैं जो pranayam हमारे जो बताए जाते हैं, वो अलग-अलग तरीके से शरीर की सेल्स को ऑक्सीजन की आपूर्ति यानी सप्लाई करने के तरीके हैं। उसके द्वारा आप अपनी इम्यूनिटी बढ़ाते हैं और हर बीमारी को ठीक कर लेते हैं। सीधा और बिल्कुल क्लियर फंडा है। This is basically very what you call basic science, foundation science, बिल्कुल ज़मीनी सतही विज्ञान है जो बताता है बॉडी के सेल्स को जीवित रहने के लिए चाहिए ऑक्सीजन, और आप पूरी सांस लेकर उनको देते नहीं तो pranayam के द्वारा विशेष पद्धति से सांस के माध्यम से ऑक्सीजन आप अपने शरीर के हर सेल्स को पहुंचाते हैं और सेल्स आपके पुनर्जीवित होते हैं, शक्तिशाली होते हैं और काम ज़्यादा अच्छी तरह से करते हैं, बेहतर करते हैं, पूरे पोटेंशियल के साथ करते हैं, तो आप निरोग हो जाते हैं। आपकी निरोगता यानी कि इम्यूनिटी की शक्ति बढ़ जाती है। आप हर बीमारी को पीट करके मार के भगा देते हैं। ईजी है ना, सिंपल एज that. इसलिए योग कीजिए, pranayam का एक हिस्सा है योग का, pranayam ज़रूर कीजिए, ऑक्सीजन अपने आप को दीजिए, ज़िंदा रखिए। याद रखिए जब मरते हैं ना आदमी एक एक सांस को तरस जाता है, सांस को तरस जाता है और आखिरी सांस के लिए तड़पता है। जब सांस नहीं मिलती दुनिया छोड़ के चले जाता है। वो सांस ही जीवन है, इसीलिए ऑक्सीजन को प्राण वायु कहते हैं। इसको अपने शरीर को दो, जितनी ज़्यादा दे सको उतना ज़्यादा दो, उतनी ज़्यादा ज़िंदगी भरेगी। क्योंकि ये निकल गई तो ज़िंदगी ख़त्म, मौत आ गई, और ये वापस आ गई तो मौत ख़त्म, ज़िंदगी आ गई। क्लियर है मेरा फंडा, आपको समझ में आया? बहुत अच्छी बात है, धन्यवाद। जाते आते आपको एक बार फिर से याद दिलाऊंगा, पानी बचाइए, सबको सिखाइए। नमस्कार।